Assalamalaikum my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग से afghani chicken का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर ही मैंने चिकन को वॉश किया है। तो फ्रेंड्स, मैं कोई क्वांटिटी नहीं बता रही हूँ, मैं सिर्फ आपको प्रोसेस बता रही हूँ। क्वांटिटी आप दो के जी, पाँच के जी, वन के जी जितना भी आप लें। तो चिकन को अच्छे से वॉश करना है, ड्रेन करना है। इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है, एक चम्मच आपको सॉल्ट लेना है, एक चम्मच आपको नींबू का रस देना है। तो ये सबको अच्छे से आपको हाथ से मिला के मैरिनेशन के लिए छोड़ देना है, कम से कम भी आधा घंटे के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर ही पुदीना जो है वो मैंने हाफ बोल लिया है, धनिया पत्ता मैंने हाफ लिया है और उसके बाद मैं दस से बारह काजू ली हूँ और चार प्याज ली हूँ और पाँच से छः हरी मिर्च ली हूँ। तो फ्रेंड्स, हरी मिर्च जो है वो आप अपने हिसाब से लीजिएगा, किसी को तीखा पसंद है, किसी को नहीं पसंद है, तो अपने हिसाब से। और इन सबको अच्छा फाइन स्मूथ पेस्ट आपको बना लेना है, ये भी आपको साइड रख लेना है। तो यहाँ मैं मैरिनेट की चिकन को, ये मैं ग्रेवी बनाने के लिए बनाई हूँ। अब मैं यहाँ दोबारा फिर मुझे मैरिनेट करना है चिकन को। सबसे पहले मैंने दही लिया है 200 ग्राम्स और इसमें मैं चार मसाला देती हूँ, कस्तूरी और आपका chaat masala, black pepper and garam masala. चार मसाला दे के आपको अच्छा से इसको दही को फेंट लेना है मसाला के साथ। उसके बाद ये घर का होम मेड मेरा क्रीम था, एक प्याला वो मैंने दिया है और ये अमूल क्रीम है वो भी मैं थोड़ा सा दी हूँ। और दे के इसको अच्छे से मिला के ये मैरिनेशन को आपको अलग रखना है। और एक बड़ा बोल आप लीजिएगा फ्रेंड, जिसमें आप सब मिला के आपको मैरिनेट कर सकते हैं, आप चिकन और ये सब। तो देखिए ये सबको मैं इनको जो है सॉरी जो चिली आपका सॉरी जो कोरिएंडर और पुदीना का जो मैंने मिक्स करके जो पेस्ट बनाया वो और आपका दही, इन सबको मैंने मिक्स किया है। उसके बाद जो ये बड़ा बॉल में जो मैंने चिकन लिया है उसमें ये आप मैरिनेट करके फिर हाफ एन आवर के लिए आप रख दीजिए। इससे आपका काफ़ी अच्छा मैरिनेशन होगा, अच्छा से पूरा मसाला जो है ना वो आपका चिकन का पीस के अंदर पूरा अच्छा तरीका से मैरिनेट हो जाएगा। तो जब आप चिकन खाएंगे तब आपको पता चलेगा कि चिकन का अंदर अंदर मसाला कैसे गया और ये रेस्टोरेंट स्टाइल का बन रहा है। और आप यकीन माने बहुत ही टेस्ट हुआ था, आप इस तरीक़ा से ज़रूर बनाइएगा। और यहाँ मैंने बड़ा फ्राई पैन लिया है जिसमें मैंने तेल डाला है, तेल आप कुछ भी ले सकते हैं। और ये सब पीसेस को आपको निकाल लेना है पूरा अच्छा से छान के। ग्रेवी अगर इसमें एक ज़रा भी रहेगा ना तो जब आप चिकन को फ्राई करेंगे तो ये ग्रेवी जल जाएगा और इससे टेस्ट आपका चिकन का टोटल ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ देखिए आपको खड़े होके आपको मतलब उलट पुलट करना है, आगे तो ढेर सारा पानी निकलेगा। जो ये पानी को आपको एक्स्ट्रा पानी आप निकाल भी सकते हैं या फिर आप रख भी सकते हैं। तो आपका फ्लेम रहेगा हाई टू मीडियम। बहुत आपका अगर फ्लेम अगर बहुत ज़्यादा अगर टेम्परेचर हाई है तो आप उसको फिर मीडियम करिए, फिर उसके बाद आप मीडियम कीजिए, फिर हाई ऐसे कीजिएगा। और इस तरीक़े से आप स्टैंड गैस का निकाल दीजिए और ये केक का जो स्टैंड है वो लगा दीजिए। उसके बाद मैं इसमें स्मोकी फ्लेवर देने का कोशिश कर रही हूँ।
मेरे पास चारकोल नहीं था, नहीं तो मैं अगर चारकोल दे देती तो उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। मेरे पास नहीं था तो मैं इस तरीक़ा से मैं स्मोकी फ्लेवर देने का कोशिश की हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा हो गया है, स्मोक इसमें काफ़ी अच्छा लगा है। और उसके बाद आपको देखना है कि चिकन जैसे जले नहीं। और मैंने एक चम्मच अमूल बटर दिया है और तीन चार चम्मच मैंने फॉर्चून तेल दिया है। एक खड़ा गरम मसाला में मैंने एक दालचीनी, तीन इलायची और चार मैंने लौंग, इन सबको हल्के सौटे करना है। जो ग्रेवी, जो मैरिनेशन करके जो बचा था वो ग्रेवी मैंने डाला है। अभी देखिए ग्रेवी का कलर जो है ना वो कुक नहीं हुआ तो वो अभी डार्क पेस्टल कलर है। जब ये बन जाएगा तो ये थोड़ा डल पेस्टल कलर हो जाएगा। उसके बाद जो भी मेरा स्मोकी चिकन था ये सब मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और देखिए ये मेरा पूरा कुक हो गया है। मैंने ढकना ढक दिया था दस मिनट के लिए, क्योंकि ये सेवेंटी परसेंट कुक हुआ था। फिर दोबारा मैंने ढकना ढका है तो ये अब मेरा पूरा हो गया है। और आपको गार्निश करना है आपको क्रीम और धनिया पत्ता से। तो देखिए ये तैयार हो गया है। तो ज़रूर फ्रेंड्स ऐसे आप तैयार कीजिए और ज़रूर मुझे कमेंट्स में बोलिए। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।